दिया गया है कि निम्न अवकल समीकरण को हल कीजिए। ये है x square d y plus y into x plus y d x equal to zero और साथ में दिया हुआ है x इक्वल टू वन और y इक्वल टू, तो ये अवकल समीकरण दिया गया है। तो मान करके चलते हैं कि जो दिया गया अवकल समीकरण है, दिया गया अवकल समीकरण x square d y plus y into x plus y d x equal to zero, मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है। अब हमें d y by d x इस फॉर्मेट में इसको अरेंज करना है, तो उसके लिए हम ये करेंगे एक्स स्क्वायर डी वाई और इन सब टर्म को हम पक्षांतर कर देते हैं, तो ये मिल जाएगा minus y into x plus y d x या फिर d y by d x, इसको सॉल्व किया हमें ये मिला, इसको सॉल्व किया हमें ये मिला। D y by d x equal to minus y x plus y upon x square. और यदि माइनस साइन के साथ में ये ब्रैकेट ओपन कर दें तो अल्टीमेटली हमें मिल रहा है d y by d x equal to minus x y और फिर ये minus y square upon x square. देखिए कि ये टर्म और ये टर्म दोनों का मल्टीप्लाई करने के बाद में इस पद की घात है दो, इस पद की घात है दो और हर में जो पद है इसकी भी घात दो है। तो इस प्रकार मान लेते हैं कि समीकरण दो है। यह समीकरण दो, समीकरण दो समघात अवकल समीकरण है और आप जानते हैं कि समघात अवकल समीकरण को किस प्रकार सरल करते हैं। इसके लिए हम y equal to v x इस प्रकार लेकर के चलते हैं। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा d y by d x equal to v plus x d v by d x. इन मानों को या ये जो मान है इसको समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में इन मानों को हम रख देंगे। ये समीकरण दो है। D y by d x इसके स्थान पर हम रखे हैं, रख रहे हैं v plus x d v by d x equal to minus x y और y की जगह में वी एक्स रखना है तो माइनस वी एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर का मतलब है यहाँ पर v square x square upon x square. X square x square और एक्स स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली हमें मिल रहा है minus v minus v square.
और लेफ्ट हैंड साइड पर प्लस we है, उधर पक्षांतर कर देंगे तो हमें मिल जाएगा x d v by d x equal to minus two v minus v square. ये प्लस we है, लेफ्ट साइड में जाकर के माइनस हो जाएगा, तो minus v minus v minus two v. अब इसमें हम एक काम करते हैं कि v वाले पदों को एक तरफ और x वाले पदों को एक तरफ ले चलते हैं। ये dv और इन दोनों पदों में से यदि आप v कॉमन ले लें तो मिल जाएगा टू प्लस we और ये minus d x upon x. Minus sign को हमने इधर ही रहने दिया, यहाँ से v कॉमन लिया और इसको पक्षांतर कर दिया, तो हमें मिल रहा है d v by v into two plus v equal to minus d x upon x. अब दोनों पदों का हम समाकलन कर देंगे दोनों पक्षों का, तो इसे हम लिखेंगे integration sign d v upon v और टू प्लस we या we plus two दोनों लिख सकते हैं, फिर minus sign d x upon x. तो इस प्रकार के प्रश्न को किस प्रकार हल करते हैं आपको यह पता है। इसे आंशिक भिन्नों में बदल करके दो भिन्नों के अंतर या योग के रूप में लिखेंगे तो हमें यह मिल जाएगा वन बाई टू फिर integration sign one by two फिर integration sign one by v minus one upon two plus v d v equal to, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो मिल जाएगा लॉग एक्स और कांस्टेंट को भी हम लॉग सी ऐसा लेकर के चलते हैं। इस प्रकार ये वन बाई टू है, इसका मल्टीप्लाई होगा वन बाई we, इसका इंटीग्रेशन करने पर हमें मिल जाएगा लॉग we minus इसका मिल जाएगा log of two plus v और ये इक्वल टू है। देखिए ये वाला टर्म पॉजिटिव है, ये वाला टर्म नेगेटिव है, तो इसे हम लिख सकते हैं ultimately log of c by x. अब ये जो वन बाई टू है, अब ये जो वन बाई टू है इसे थोड़ी देर के लिए ड्रॉप करते हैं और लॉग we minus something है, ये भी लॉग में है, तो इसे हम log v upon two plus v इस प्रकार लिख सकते हैं और ये जो वन बाई टू है इसके पावर के फॉर्म में आ जाएगा, तो इसका मतलब ये कि हम इसे square root v upon two plus v ऐसा लिख सकते हैं और ये है लॉग सी अपॉन एक्स। दोनों पक्षों पर लॉग है, कैंसिल कर देंगे तो हमें मिल जाएगा square root over v upon two plus v equal to c upon x. दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो मिल जाएगा v upon two plus v equal to c square upon x square.
अब यहाँ से देखिए y equal to v x है तो v equal to y by x मिल जाएगा, v equal to y by x, तो ये y by x upon two plus again y by x equal to c square upon x. अब इसे आगे सॉल्व करते हैं तो ये हमें मिल जाएगा y upon x और फिर ये डिनोमिनेटर में मिलेगा टू एक्स प्लस वाई और ये x न्यूमरेटर में चला जाएगा equal to c square upon x. ये x और ये x cancel हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर है, ये भी एक्स स्क्वायर है, तो ये भी एक्स स्क्वायर है, ये x और ये x cancel हो जाएगा अल्टीमेटली, और इसका हम इस तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा x square into y equal to two x plus y into c square. मान करके चलते हैं कि ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन थ्री है। अब यहाँ पर जो समीकरण में हमें दिया गया था x equal to one और y equal to one, उसको हम यहाँ पर पुट करेंगे और यहाँ से कांस्टेंट का मान हम ज्ञात करेंगे। कांस्टेंट का मान ज्ञात करने के बाद पुनः इसी समीकरण में उस मान को रख देंगे तो हमें दिए गए अवकल समीकरण का निश्चित हल प्राप्त हो जाएगा। समीकरण तीन से इसमें दिया हुआ है हमें, आ, समीकरण तीन में हमें प्राप्त हुआ है x square into y equal to two x plus y into c square. इसमें x इक्वल टू वन और y इक्वल टू वन रखने पर ये मान रख देंगे तो हमें मिल जाएगा वन का square into one, one equal to two into one, two plus one into c square. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा c square equal to one by three. इसे हम समीकरण तीन में मान को रख देते हैं। समीकरण तीन में सी स्क्वायर का मान रखने पर ये मान रख देंगे तो हमें मिल जाएगा x square into y equal to two x plus y into one upon three, या फिर इसे और सरल करने पर हमें मिल जाएगा थ्री को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, मिल जाएगा three x square y equal to two x plus y. और यही जो है अभीष्ट निश्चित हल है। निश्चित हल इसलिए क्योंकि यहाँ पर x और y की हमें सीमा दी गई थी, x और y के मानों का उपयोग करके हमने स्वेच्छ अचर c का मान ज्ञात कर लिया, तो हमें यह जो प्राप्त हो रहा है यह अभिष्ट निश्चित हल है जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। इसमें दूसरा अवकल समीकरण दिया गया है टू वाई इंटू ई का power x upon y d x plus y minus two into e का power x upon y into x d y by d y equal to zero और दिया है x equal to zero जब y equal to one है। तो ये बाउंड्री कंडीशन हमें दी गई है। इसकी सहायता से हम स्वेच्छ अचर c का मान ज्ञात कर पाएँगे। तो चलिए इसे सरल करते हैं। तो पहला हम लिखते हैं कि दिया गया अवकल समीकरण ये है टू वाई इंटू ई का power x upon y d x plus y minus two x into e का power x by y d y equal to zero. अब हमें d y by d x के फॉर्म में चाहिए होगा यह समीकरण, तो इस पद को लेफ्ट में ही रहने देते हैं, इस पद को राइट में शिफ्ट कर देते हैं और राइट में शिफ्ट करेंगे तो नेगेटिव साइन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इस टर्म, ये वाला जो टर्म है ये पॉजिटिव होगा और ये वाला टर्म नेगेटिव होगा। तो इसे हम लिखेंगे टू वाई ई का power x by y equal to two x e का power x upon y minus y और फिर ये डी वाई, और या ये जो डी एक्स है यहाँ पर है। तो d y by d x या d x by d y हम यहाँ पर निकालेंगे तो ये हमें मिल जाएगा d x by d y two into x into e का power x upon y minus y upon two y e का पावर एक्स अपॉन वाई। ये मान लेते हैं कि समीकरण एक है। अब देखा जाए तो ये जो d y by d d x by d y है, ये हमें जो प्राप्त हो रहा है, यह अवकल समीकरण अवकल समीकरण एक जो है यह शून्य घात वाला समघातीय अवकल समीकरण है। और आपको पता है कि समघातीय समीकरण को किस प्रकार हल करते हैं। इसमें हम यह मान करके चलते हैं कि x equal to v y, जब हमें dy by D x मिलता है तो y equal to v x लेकर के चलते हैं, लेकिन यहाँ पर dx by D y मिल रहा है तो हम x equal to v y लेकर के चलेंगे, जहां पर v जो है यह फलन है y का। तो इसका हम y के सापेक्ष y के सापेक्ष अवकलन करेंगे।
तो ये हमें मिल जाएगा d x by d y equal to v plus y d v by d y. मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है। समीकरण दो का जो मान है समीकरण एक में रख देंगे। तो लिखेंगे समीकरण एक में मान रखने पर dx by D Y को हम ये लिखेंगे तो मिल जाएगा v plus y d v by d y equal to two x के स्थान पर आपको रखना है v y, v y e का पावर x। देखिए इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। E का पावर x अपॉन वाई है, e का पावर x, x के स्थान पर आप रखेंगे v y upon y, y और y कैंसिल हो जाएगा तो अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा e का पावर v। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा टू वी वाई ई का power v minus y upon two y और ई का पावर v। अब ये जो v वाला टर्म है इसे हम पक्षांतर करके राइट साइड पर ले आएंगे और हमें मिल जाएगा y d v by d y equal to, इसमें से हम y को वैनिश ले सकते हैं तो ये y कॉमन आ गया, टू we ई का power v minus one upon two y e का power v minus v, y और y कैंसिल हो जाएगा तो हमें मिल रहा है टू वी ई का power v minus one upon two e का पावर v। तो ये जो टर्म है और ये माइनस we, इसको इसके साथ सेपरेट करेंगे या इसे लिख सकते हैं टू वी ई का पावर v minus one और फिर माइनस we का मल्टीप्लाई इसके साथ, तो टू वी ई का power v upon two e का पावर v, ये टर्म और ये टर्म कैंसिल, अल्टीमेटली हमें मिल रहा है minus one upon two e का पावर v, और ये किसका इक्वल है, y, ये पद y d v by d y equal to this, और इस प्रकार हमें प्राप्त हुआ है y d y d v by d y equal to minus one upon two e का पावर v। तो v वाले पद को एक तरफ और y वाले पद को एक तरफ हम ले जाते हैं। तो ये जो टू ई का पावर v है उसको इस तरफ पक्षांतर कर देंगे, टू ई का power v d v equal to ये जो डी वाई है और ये y, तो minus d y upon y.
अब इस अवकल समीकरण को आगे सरल करेंगे। अब उस दिए गए समीकरण या अब उस प्राप्त समीकरण के दोनों पक्षों पर समाकलन का उपयोग करते हैं तो मिल जाएगा टू इंटीग्रेशन साइन ई का power v d v equal to minus sine d y upon y. तो मिल जाएगा टू ई का पावर we, ये ई का पावर we D we करने से आपको मिल जाएगा ई का power v equal to minus, यहाँ पर आपको मिल जाएगा log mod y plus c, जहाँ c जो है यह समाकल नियतांक है। और इसे हम कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं, टू ई का power v plus log mod y equal to c। और यदि v के स्थान पर आप x बाई वाई पुट करें तो मिल जाएगा टू ई का power x upon y plus log mod y equal to c। मान लेते हैं कि यह समीकरण तीन है। अब हमें जो मान दिया गया था कि x इक्वल टू ज़ीरो जब y इक्वल टू वन हो, तो ये दोनों मानों को हम यहाँ पर रख देंगे तो हमें मिल जाएगा टू ई का power zero upon one plus log one equal to c. तो अल्टीमेटली ये ये टर्म ये टू है और ये वन मिल जाएगा, तो two one into one two और ये लॉग वन ज़ीरो, तो two plus zero, two plus ये लॉग वन जो आपको ज़ीरो मिल जाएगा, two plus zero equal to c, that implies c equal to two. C का मान भी हमें मिल चुका है। अब समीकरण तीन में c का मान रख देते हैं तो मिल जाएगा टू इंटू ई का power x upon y plus log mod y equal to two, और यही जो हमें प्राप्त हो रहा है यही अभिष्ट निश्चित हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। तीसरा अवकल समीकरण दिया गया है x into sine square y upon x minus y into d x plus x d y equal to zero, और दिया है y equal to pi by four और x equal to one. इसमें भी हमें निश्चित हल ज्ञात करना है। तो पहले हम दिया गया अवकल समीकरण लिखेंगे। दिया गया अवकल समीकरण है x into sine square y by x minus y into ये d x plus x d y equal to zero. हमें d y by d x या फिर d x by d y चाहिए होता है, तो इस टर्म को लेफ्ट साइड में ही रहने देंगे और इस टर्म को पक्षांतर कर देंगे। और जब पक्षांतर करेंगे तो माइनस साइन से मल्टीप्लाई होगा, तो ये टर्म निगेटिव हो जाएगा और ये टर्म पॉजिटिव हो जाएगा। तो पॉजिटिव टर्म को हम पहले लिख रहे हैं y माइनस एक्स और फिर ये sine square y by x और फिर लिखेंगे dx और इसे लिख सकते हैं x into d y by d x. इसको हमने लेफ्ट साइड में ट्रांसपोज ले लिया या पक्षांतर कर दिया, तो ये हमें मिल रहा है y minus x sine square y by x, समीकरण एक। तो ये जो समीकरण एक दिखाई दे रहा है यह समघातीय अवकल समीकरण है। लिखेंगे कि समीकरण एक समघातीय अवकल समीकरण है और इस प्रकार के समीकरण को सरल करने के लिए हम प्रतिस्थापन का उपयोग करते हैं। Y equal to we x, जहां पर v जो है ये x का फलन है। तो इसका मतलब ये कि x के सापेक्ष इस समीकरण का या दोनों पक्षों का हम अवकलन करेंगे। तो x के सापेक्ष अवकलन करने पर तो ये हमें मिल जाएगा dy x के सापेक्ष, तो ये dx equal to v plus x dv by d x. इन सभी मानों को हम समीकरण एक में रख देंगे। तो समीकरण एक में उक्त मानों को रखने पर x dy by d x, dy by d x के स्थान पर हम ये रखेंगे v plus x dv by d x equal to y minus x, और y के जगह हमें we x रखना था, ये we x फिर minus x sine square y by x, तो y बाई एक्स अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा v। अब ध्यान दीजिए कि इन दोनों पदों पर x को हम उभयनिष्ठ ले सकते हैं। यहाँ पर आएगा v और फिर माइनस साइन स्क्वायर v, ये x और ये x cancel हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा v plus x d v by d x equal to v minus sine square v। ये v और ये v दोनों तरफ कैंसिल हो जाएंगे, अल्टीमेटली हमें मिल जाएगा x d v by d x equal to minus sine square v। Sine वालों v वाले पदों को एक तरफ और x वाले पदों को एक तरफ, तो ये हमें मिल जाएगा d v upon sine square v equal to minus d x upon x. इसको सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा cosec square cosec square v d v equal to minus d x upon x. दोनों पक्षों का समाकलन कर देंगे तो आपको मिल जाएगा integration sine cosec square v d v equal to minus d x upon x. इसको हम आगे सरल करेंगे। अब इस समाकलन को सरल करेंगे तो इसका समाकलन करने पर मिल जाएगा कॉट we और ये माइनस के साथ, तो minus cot v equal to minus sine और फिर integration d x upon x का फिर आपको मिल जाएगा लॉग एक्स और फिर ये प्लस सी। दोनों पक्षों को माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा cot v equal to log x minus c, या फिर आप इसे चाहें तो प्लस सी वन कर सकते हैं, जहां c one equal to minus c इस प्रकार लिख सकते हैं। अब कॉट we है तो v के स्थान पर हम मान रख देते हैं तो मिल जाएगा y by x और फिर ये log x plus c one. इसमें दिया गया है y equal to pi by four और x equal to one. इन दोनों मानों को हम यहाँ पर रख देते हैं तो हमें मिल जाएगा कॉट y अर्थात पाई बाई फोर और x equal to one, तो ये cot pi by four equal to log x, x के स्थान पर हमें वन पुट करना है तो ये log one plus c one, log one होता है जीरो और कॉट पाई बाई फोर होता है वन, तो अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा c one equal to one. ये मान हमें प्राप्त हुआ।
ये जो समीकरण है इसे हम समीकरण चार का नाम देते हैं। इस c1 वाले मान को समीकरण चार में हम रख देंगे। तो समीकरण चार से cot y by x equal to log x plus one और यही अभीष्ट निश्चित हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।